आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट बची हुई रोटियों का नाश्ता लेके आई हूँ, जिसे आप कम समय में बना के तैयार कर सकते हैं और ये रोटियों का नाश्ता बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है। अक्सर सभी के घर में रोटियां बच जाती है और इस बची हुई रोटियों का हम इस्तेमाल इस तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए हम तीन उबले हुए आलू लेंगे। आलू को हम पहले कद्दूकस कर लेंगे। आलू को हमने कद्दूकस किया है। आप चाहे तो potato मैशर से इसे मैश भी कर सकते हैं, बस इसके बड़े टुकड़े नहीं रहने चाहिए। इसके बाद हमने एक बारीक कटा हुआ प्याज इसके अंदर ऐड कर लिया है। एक चम्मच हम अमचूर का पाउडर लेंगे ताकि नाश्ते का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाए। और आधा चम्मच हमने इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर लिया है। आप चाहे तो इसके अंदर चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं आधा चम्मच, और आधा चम्मच हमने इसमें हल्दी का पाउडर डाल दिया है। एक चम्मच हम पिसी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। आप चाहे तो आधा चम्मच इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं ताकि इसका अच्छा सा कलर आए। और स्वाद अनुसार हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम इसके अंदर एक चम्मच धनिया का पाउडर भी डाल देंगे और इन सभी को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से भी इसे मिक्स कर सकते हैं या फिर आप हाथों की सहायता से भी सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। इसके बाद हम बैटर बनाएंगे। आधी कटोरी हमने इसमें छना हुआ बेसन डाल दिया है और एक चम्मच इसके अंदर हम लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे। साथ ही इसके अंदर अच्छे कलर के लिए हम आधा चम्मच हल्दी का पाउडर डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और लगभग दो पिंच इसके अंदर हम हींग डाल देंगे। एक चम्मच हम सफ़ेद वाले तिल भी डाल देंगे। आप चाहे तो इसे डाल सकते हैं वरना इसको स्किप भी कर सकते हैं। और फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चम्मच से सारे मसाले को पहले हम मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका बैटर बना के तैयार कर लेंगे। सभी के घरों में रोटियां बच ही जाती है और इन रोटियों का आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो हम ज़रूरतमंद को रोटियां दे देते हैं, लेकिन कभी-कभार हमारे घर में ज़्यादा रोटियां बच जाती है और इस तरीके से हम उस रोटियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। बैटर को हम ना ज़्यादा पतला बनाएंगे और ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाएंगे। जैसे ही बैटर तैयार हो जाता है तो इसके अंदर एक चौथाई चम्मच हम इसके अंदर बेकिंग सोडा डाल देंगे ताकि हमारा नाश्ता अच्छे से फूल जाए। और इस तरीके से हमने बैटर बना के तैयार कर लिया है। ये हमारी बची हुई रोटियां हैं। इन रोटियों के ऊपर हम पहले एक एक करते हुए ये मसाला बना के जो आलू का रखा हुआ था उस मसाले को हम चम्मच से फैला लेंगे चारों तरफ।
सारे मसाले को इस तरीके से फैलाने के बाद एक कटर या गिलास से इसे कट कर लेंगे। आपके पास कटर हो तो कटर से इसे कट कर सकते हैं, वरना इस तरीके से एक छोटी गिलास से भी आप सर्कल कट कर सकते हैं। और पहले हम सारे सर्कल कट करके तैयार कर लेंगे, उसके बाद ही हम तेल के अंदर इन्हें फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इस तरीके से पहले चपाती के सर्कल कट करने के बाद मसाला भर सकते हैं, या फिर आप पहले वाले तरीके से भी भर सकते हैं। आपको जैसे सही लगे आप उस तरीके से नाश्ता तैयार कर सकते हैं। ये हमने सारा नाश्ता बना के रख लिया है। इसके बाद हम इस घोल के अंदर नाश्ते को डिप करेंगे। तेल के अंदर हम नाश्ते को एक एक करके फ्राई कर लेंगे। नाश्ते को फ्राई करने के लिए हमें गैस की आंच मीडियम ही चाहिए, ताकि हमारा नाश्ता अंदर तक अच्छे से सिक भी जाए और क्रिस्पी बनके तैयार हो। इस नाश्ते को फ्राई होने में लगभग पाँच मिनट का समय लगा है और पाँच मिनट के अंदर हमारा नाश्ता अच्छा क्रिस्पी हो चुका है। बहुत ही कम समय में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार होता है। इस तरीके से आप बची हुई रोटियों का नाश्ता बना के ज़रूर देखिएगा, आपके घर में सभी को ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। आप चाहे तो इस नाश्ते को केचप के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो प्यारा सा कमेंट कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। नाश्ते को हम अलटते पलटते हुए अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। यह हमारा नाश्ता अच्छे से गोल्डन हो चुका है और इसमें अच्छा सा कलर भी आ चुका है। आप देख सकते हैं कितना फूला फूला और कचौरी जैसा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है और बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बनके तैयार हुआ है और कोई बता भी नहीं सकता कि आपने बची हुई रोटियों से ये नाश्ते को बना के तैयार किया है। नाश्ते को हम एक छलनी के अंदर निकाल लेंगे ताकि इसका सारा ऑयल निकल जाए। बची हुई रोटियों का नाश्ता बनके तैयार है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बच्चों को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।